बिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा अपना नाम मेरे नाम से जुडने के पश्चात भी मेरे प्रिय भक्त मोर्या जी कुछ और ही चाहते थे आज महान संत महात्माओं की मेरे परिवार और प्रिये जनों की उपस्थिती में मैं कुछ कहना चाहता हूँ शिगर बताईए गड़ेश जी क्या कहा मोरिया जी ने गणपती बप्पा का बुलाबा आगया है मुझे वो चाहते हैं कि मैं सब कुछ त्याग कर उनसे एकाकार हो जाओ इसे लिए मैंने निर्नाई लिया है संजीवन समाधिका संजीवन समाधिका संजीवन समाधिका संजीवन समाधी प्रभू हाँ वो जीवित अवस्था में समाधिस्थ होकर मुझसे यानि अपने भगवान से एक हो जाना चाहते थे फिर भक्त की इच्छा के विरुद्ध मैं कैसे जा सकता था और उनका परिवार तो वैसे ही उनकी इच्छाओं के सामने नत्मस्तक था कि चिंचवार में गणपती वप्पा पधार चुके हैं मुझे प्रभू के दर्शन मिल गए हैं मेरे जीवन का उद्धिश्य उन हो चुका है अब मुझे प्रभू से एकाकार होकर अपनी भक्ति के चरम पर पहुशना है किन्तु ही तन उसमें बादार अब तो बस एक ही उपाय है गणपती वप्पा गणपती वप्पा इस प्रकार आज भी सजीवन समाधी से भक्त मोर्या अन्य भक्तों का उद्धार करते हैं भक्त मोर्या ने सदा अपना विश्वास अडिग रखा अनेकों उपहास सहे किन्तु भक्ति का अनुपम उदाहरन प्रस्तुत किया ये प्रमानित कर दिया कि जिनको अपने आराध्य में अडिग विश्वास होता है उन भक्तों की भक्ति अवश्य सफल होती है और स्वयम भग्वान उनके पास आने को विवश हो जाते हैं और पुष्पिदंत जी अपने हाथ देखिए जिस प्रकार भक्ति और विश्वास के जागरित होने से आपके हाथ पूर्व समान हो गए हैं उसी प्रकार भक्त कथाओं को सुनते रहने पर जैसे जैसे आपका प्रभु प्रेम और सुद्रण होगा आप पूर्ण रूप से कुशल हो जाएंगे स्वामी अब तो आप मानते हैं ना कि ये परिस्थिती आपके लिए बदल सकती है अब तो आप अपने वजन के अनुसार भक्तो की कथा सुनने यहां रुकेंगे ना नहीं नहीं मुझे विश्वास नहीं होता यह सत्य नहीं कोई माया है मुझे भ्रामित नहीं होना है भ्रामित तो आप हो रहे हैं अपना वचन भन करके स्वामी तो प्रिस्थान कर गए गने जी अब हूं क्या करेंगे ये पिशाच योनी का सत्य है मौसी जया, इस योनी को जो भोगते हैं, वो स्वयम अपने हाथों कुलहाडी का वार अपने पावों पर ही करते हैं, और यदी कोई उनकी सहायता करना चाहे, उन्हें उचित मार्ग दिखाए, तो वो उससे दूर भागते हैं, इसलिए सदा भट रहते हैं वो, तो क्या स्वामी भी सदा पिशाच योनी में ही रहेंगे, नहीं मौसी, आशा जीवित रखिये, भक्त मोर्या की कथा से प्रेणा लीजिए, आशा और विश्वास से सब कुछ संभव है, हम मिलकर पुश्पदंत जी को पिशाच योनी से मुक्ति दिलाएंग आप अपने विश्वास पर अडिग रहे जया मौसी, मैं विश्वास दिलाता हूँ, मैं उन्हें तब तक सभी भक्तों की कथाएं सुनाता रहूंगा, जब तक की वो पूर्ण रूप से प्रभावित नहीं होते, भक्ती की मर्यादा सीथ कर स्वयम महान भक्त नहीं बन जा कहां गए होंगे पुष्पदंत जी उस दिशा में जाना चाहिए मुझे गडिस जी, इस पार ढूमते रह जाएंगे किन्तु पकड़ नहीं सकेंगे मुझे चिन्म बहुत छोड़ दिये हैं पुष्पदंत जी ने मेरे भटतने के लिए किन्तु मेरा भी संकल्प है धूंड कर तो मैं निकाल ही लूँगा पिशाच स्वभाव तो ये है कि जो स्थान एक बार भाज आए उससे शीग्र मुक्ती नहीं पाते हैं पिशाच अवश्य पुष्पदंत जी यही हैं इसी ग्राम में किसी दुर्बल पुरुष के तन में होंगे ये लकड हारा तो आवेशक्ता से अधिक श्रम कर रहा है कहीं इसके तन में तु नहीं है प्रणा महराज नहीं ये तो सामान यही है कभी कभी जो दिखता है वो होता नहीं ये अवश्य बल्शाली है मुझे कहीं और डूंड़ना होगा अरे यहां गिर गया कोई बात नहीं स्वामी मैं समयट देते हूँ लो ये देख लो कैसा सत्या नाश हो रहा है यहां अपना कारे ध्यान के क्या गरो बहू अपना कारे सुचारू रूप से कर लेंगे आप अपने कार पर ध्यान दीजिए मैं भी ठीक इसी तरह सदा दूसरों को आदेश देता रहता था शीगरता करो यह क्या हुआ यह द्वार अपने आप कैसे बंद हो गया द्वार खुला रहेगा तो तूट सकता है ना माइका नहीं तुमारा वहां से द्वार नहीं लाये तुम ध्यान रखा करो मुझे मुझे शाबा कर दीजे दीदी मैं अपसे ध्यान रखूंगी भाबी क्या यह चोटी भाबी कैसा निम्गो ताढ़ बना दिया शीदल पेकिस्तान पे देखो ना मा इनसे एक भी कार ठीक से होता ही नहीं है लेकित अपने ही तो कहा था ना कि शक्र कब दाल लिये देखो ना मा यह खानी और कर दी नोंने तूर तूर हो गया यह यह यहां बाबी यह मुझे मेरे ससुराल लेकर जाना था जब तक दोचारी से पड़े नहीं यह कोई कार्या ठीक से नहीं कर पाती है हम जानते इसका उप्चार क्या है चलो यह सब समेटो अभी माजी माजी देखी इसने छोड़ दिया ता कि अमारे पाव में गड़े माजी अब मैं कैसे चलू इतना सारा कार्य है अब यह कौन करेगा यह करेगी चलो उठो यह सफाई करो बस्त्रदो पात्रदो और शीगरता से बाकी के कार्य संपन करो इसके बाद ही तुम्हें भोजन मिलेगा समझी कोई उत्तर क्यों नहीं देती अब मैं सबजगी आप जो बोलो के मैं सब करूंगी पीछे मुड़कर क्या देख रही हो चलो घर के सारे कारे संपन करो यह वास्तर भी गोले है तुमसे क्या रही हूँ इधर देखो अच्छे दो धुननाव सबस्तर को लिग्या क्या पिगोया क्यों पुटे लगता है तुमको पाट सिखाना ही पड़ेगा पाट तो तुम सिखोगी विरद्दा माओ दो मेरी मा के साथ ऐसी उटन्टता यह क्या कर रही हो तुम छोटी बहू तुम्हे शोबा नहीं देता जान लो जिसका विउपोहास हुआ है उसी ने इतिहास रचा है किसी कार में वोड़ी से ढूल चुक हो जाए तुमेरा परियास करोगे मुझे प्रतालिक करते रहोगे माँ कुछ जाकर छेपे हैं पुष्पदंत जी अब और उल्लाना नहीं सुनूंगी दुष्टा अब तुम्हारी दुष्टता का जाट नहीं लेना अब सताने का साहस है मुझे तुम्हारा स्वभाव अचानक कैसे बदल गया चोटी भावी तुम तो बहुत शांता सुशीर थी हाँ थी जंगल में सीधे खड़े व्रिष को काट दिया जाता है और तेड़े मेरे व्रिष जान खड़े रहते हैं मेरे भी सीधे बंदव बहुत लाब उठाए ना तुम दीनोंने हाँ बचाो इससे क्या होगी बचाओ में कोई बचाो में कोई बचाओ में सासु माहें ये तुम्हारी इनके साथ दुर्वेवहार करोगी तो नर्क में जाओगी वहां से आया था वुस्वर वहां से वहां से वहां से वहां से अबसे इस घर में वही होगा जो मैं चाहूंगी चलो तब ही अपने कान कख़ो और उठ्थक बैटक्शिनु करो तुम्हारी नदर जठानी है और तुम्हारो जाओ अत्याचारी है ये चल्ड और जब मेरे साथ अत्याचार हो रहा था तब तुम्हारी जीवा कहा थी चलो तुम भी इनका साथ दो दंट तुम्हें भी मिलना चाहिए ना करो और आप जैसी करनी वैसी भरनी कन्या बहु हो या बेटी अत्याचार तो अनुचित है ना बस बहुत हो गया बहु अब छोड़ दो देखो लोग भी देख रहे हैं कितना अपमान हो रहा है पिशाच का प्रवेश हुआ है इनके भीतर पर गड़िस जी यहां भी पहुंच ले मुझे पैजान भी लिया तो मुझे निकलना चाहिए यहां से ज्यानी महराज क्रिपा कीजिए इसके शरीर से पिशाच को निकालिए मेरा उबास करते थे ज्यादा प्रतारिफ करते थे मुझे चोटी सी भूल पे इतना कुछ कहते थे जैसे ये श्रेष्ट है और मैं निम्न चमा कर दो मेटी भावी हमसे भूल हो गया अब आगी से ऐसा कभी नहीं होगा सदयव सम्मान होगा तुम्हारा इन सभी ने इस बालिका के साथ जो दुर्व्यवार किया उसका दंड दे रहा हूं इने दुर्बल कुछ सबल बना रहा हूं ताकि आने वाले किसी भी करें उसे ऐसा करने देना ही आपकी भूल है स्वयम में विश्वास रखना अनिवार्य है फिर ऐसा कभी नहीं होगा ना भूल होगी ना दूसरों के कहने पर आप कोई दोश्पूर्ण आचरण करेंगे अब बचन देने का समय आप सबका है अपनी बहूरानी को अपने घर की पुत्री बना कर रखेंगे आप उसे प्रेम देंगे तभी मैं इस पिशाच को उनके भीतर से बाहर ला सकूँगा उचित कहा ना पिशाच जी तभी बाहर आएंगे ना आप हाँ महराच हम एक शमा कर दो छोटी बहू आज के बाद सदा अच्छा व्यवार करेंगे तुम्हारे साथ हर हर महादेव हम एक शमा कर दो बहुरानी बहु भी तो बेटी ही होती है अब यहां ना तुम्हे कोई प्रतारित करेगा और ना तुम्हारे साथ कोई दुर्व्यवार करेगा इश्वर नहीं व्यक्ती के कर्म उसके सुख और दुख का कारण बनते हैं अब बनते हैं